औलाद पैदा करने का ताल्लुक किसी जाति से नहीं बल्कि अल्लाह से है। बच्चे अल्लाह की मर्जी से पैदा होते हैं। योगी आदित्यनाथ द्वारा पॉपुलेशन कंट्रोल वाले बयान के बाद समाजवादी पार्टी के सांसद Shafiqur Rahman Barq ने उन पर पलटवार करते हुए ये कहा है। कल विश्व जनसंख्या दिवस के अवसर पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जनसंख्या नियंत्रण के साथ आबादी के संतुलन पर भी जोर दिया था। इस बयान पर उन्होंने कहा था कि एक वर्ग की आबादी ज्यादा स्पीड में बढ़ने से अराजकता बढ़ती है। इसके बाद प्रदेश के अन्य कई भाजपा नेताओं ने जनसंख्या नियंत्रण पर कानून लाने का समर्थन भी किया। योगी के इस बयान के बाद समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने ट्वीट कर उनके बयान का आलोचना किया था। क्या है पूरा मामला, हम आपको विस्तार से बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम परितोष शाही है और आप Janta Junction देख रहे हैं। विश्व जनसंख्या दिवस पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जनसंख्या नियंत्रण के साथ आबादी संतुलन पर भी जोर दिया था। उन्होंने सोमवार को कहा था कि परिवार नियोजन, जनसंख्या स्थिरीकरण के प्रयासों का खासा ध्यान रखना चाहिए कि जनसांख्यिकीय असंतुलन की स्थिति हमारे राज्य में और हमारे देश में पैदा ना हो। किसी एक वर्ग की आबादी तेजी से बढ़े तो एक समय के बाद समाज में अव्यवस्था व अराजकता की स्थिति पैदा हो जाती है। इसलिए हर मजहब, हर वर्ग, हर संप्रदाय को जनसंख्या स्थिरीकरण के प्रयासों से समान रूप से जोड़ा जाना चाहिए। मुख्यमंत्री ने कहा कि जिन देशों की जनसंख्या ज्यादा होती है वहां जनसांख्यिकीय असंतुलन की चिंता का विषय बन जाता है। रिलीजियस डेमोग्राफी पर भी इसका विपरीत असर पड़ता है। एक समय के बाद वहां अव्यवस्था पैदा होना लाजमी है। इसलिए आबादी नियंत्रण के लिए सभी वर्गों का एक समान रूप में जोड़ने हुए जागरूक करना चाहिए। उनके इस बयान के बाद उत्तर प्रदेश में विपक्ष हमलावर मूड में दिख रहा है। विपक्ष का कहना है कि भारतीय जनता पार्टी हमेशा देश के एक अल्पसंख्यक वर्ग को टारगेट करती है, जिसका फायदा वो चुनाव में उठाती है और उसे नीचा दिखाने का प्रयास भी हमेशा करती रहती है। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने योगी आदित्यनाथ के बयान की आलोचना करते हुए कहा कि अराजकता आबादी से नहीं बल्कि लोकतांत्रिक मूल्यों की बर्बादी से उपजती है। उनके इस तीखे पलटवार के बाद समाजवादी पार्टी के अनुभवी नेता और सांसद Shafiqur Rahman Barq का बेतुका और बेढंगा बयान सामने आया है। औलाद पैदा करने का जाति तौर पर इंसान से कोई ताल्लुक नहीं है, बच्चे पैदा करने का ताल्लुक अल्लाह से है। अल्लाह बच्चे पैदा करता है तो उसके खाने पीने का इंतजाम भी करता है। यह कितना बेतुका बयान है आप समझ सकते हैं। इसके बाद सपा सांसद बर्क ने कहा कि भाजपा सरकार जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाने से पहले मुस्लिमों के शिक्षा का बंदोबस्त करे। जब बच्चों को अच्छी शिक्षा मिलेगी, अच्छी तालीम मिलेगी तो मुस्लिम कौम की बढ़ती आबादी की समस्या अपने आप खत्म हो जाएगी। उन्होंने आगे यह भी कहा कि भाजपा 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर धर्म विशेष पर बयानबाजी अभी से ही चालू कर दी है, ताकि एक बड़े वर्ग जिनकी जनसंख्या ज्यादा है अपने देश में, उनका वोट आसानी से इन्हें मिल सके और 2024 का चुनाव जीता जा सके। सरकार का ये नजरिया ठीक नहीं है। देश में बढ़ती बेरोजगारी, बढ़ती बेतहाशा महंगाई समेत कई बुनियादी मांगों से लोगों का ध्यान भटकाने के लिए भाजपा ये हथकंडा अपना रही है। योगी जी का ये बयान मुस्लिम समाज का हौसला तोड़ने का काम करेगी।
जानकारी के लिए आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में जनसंख्या नियंत्रण का ड्राफ्ट पहले ही तैयार हो चुका है। राज्य विधि आयोग के अध्यक्ष आदित्य मित्तल ने 16 अगस्त 2021 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को यह ड्राफ्ट सौंपा था। इस ड्राफ्ट की कुछ अहम बातें भी हैं जो हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। दो बच्चे वालों को ग्रीन और एक बच्चे वाले को गोल्ड कार्ड दिया जाएगा। इससे सरकारी योजनाओं के लाभ लेने के लिए उन्हें दस्तावेज बार बार नहीं दिखाने पड़ेंगे। इसके अलावा ट्रांसजेंडर को दिव्यांग माना जाएगा तथा दो बच्चों में से एक के ट्रांसजेंडर होने पर परिवार को तीसरे बच्चे की छूट दी जाएगी। दो बच्चों तक परिवार सीमित करने वाले जो अभिभावक सरकारी नौकरी में हैं, उन्हें दो अतिरिक्त इंक्रीमेंट, प्रमोशन, सरकारी आवास योजनाओं में छूट जैसी कई सुविधाएं दी जाएगी। साथ ही नीति का जो पालन नहीं करेंगे, जो इन नियमों को नहीं मानेंगे, उन्हें जिला, पंचायत और स्थानीय निकाय को चुनाव में लड़ने से रोका जाएगा, उन्हें इसकी अनुमति नहीं दी जाएगी। किसी भी सब्सिडी योजना का लाभ भी उससे भी उन्हें वंचित किया जाएगा। जिस तेज गति से जनसंख्या बढ़ रही है और आंकड़े जिस तरफ इशारा कर रहे हैं, ऐसे में हाथ पर हाथ रखकर तो बैठा नहीं जा सकता है। तेरा जनसंख्या बढ़ रहा है, मेरा जनसंख्या बढ़ रहा है, यह कहने से काम बिल्कुल नहीं चलेगा। दुनिया की आबादी इस वर्ष आठ अरब हो जाएगी। वहीं अगले साल भारत चीन को पछाड़ कर सबसे ज्यादा आबादी वाला देश भी बन जाएगा। समस्या बढ़ती आबादी तो है ही, लेकिन इससे बड़ी चुनौती यह है कि इतनी बड़ी आबादी को अच्छी गुणवत्ता वाला जीवन कैसे मुहैया कराया जाए। इस विशाल चुनौती को मिलकर ही निपटा जा सकता है, इसका कोई दूसरा फॉर्मूला नहीं है। औलाद पैदा करने का ताल्लुक इंसान से नहीं है, औलाद पैदा करने का ताल्लुक अल्लाह से है। Shafiqur Rahman Barq जैसे अनुभवी और पुराने नेता का यह बेतुका बयान कितना फर्क डालता है मुस्लिम समाज पर, यह तो आने वाला वक्त बताएगा। उनके इस बेतुके बयान पर आपकी क्या राय है, यह हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। नमस्कार।